नमस्कार सातियों, आज बात करेंगे मेमने को सूबे से, मैं गर से बाहर में निकलने के बाद क्या क्या पिलाता हूँ, सबी में पिलाता हूँ दूद की साथ, अलग से मैं जो मैंने मिल्क देता हूँ, उसे साथ मिला के पिला देता हूँ, जैसे अब इस सूबे में मैंने मुक्सबू में का दिया और विम्रल दिया तो दूपर में आभी फिला रहा हूं इसमें एटुजेट का शिरफ जो होता है और माक्सल माक्सल देने का मतलब है अपको जो मेमने का दस्त लागने से पहली ये खतम हो जाएगा इसके अंदर जो विमारे पैदा होने का सभवब बना था वो माक्सल से खतम हो जाएगा और वीडियो की आंत में और एक दबाई दे होंगा आपको ना वीडियो में डाल दे होंगा जैसे बच्चे को दिक्कत ना हो जैसे चलने पिलने के लिए और पिलाने से आपको दिक्कत कि यह देन में आप तुरा उसको देज दिजिए गेजिंग करने के लिए बहुत सारे जगा और दोरे को ले को दे जैसे आपको देखने में बच्चे को जैसे बाल उजला है इसमें मैं सोबरे में जैसा चीचर बगरे के लिए मैंने दाबाई दिया हूँ तो इसका वाल जो है उजला उजला है देखने में आच्छा नहीं लगता है लेकिन मेरा बाच्चा तो सुरक्षित रहेगा न आपको दिख़ाई भी नहीं देगा जो चोटा-चोटा चीचर होता है करने से बाच्चे जो है न यह जल्दी ग्रोध कर लेगा वेट गिंद भी आ जाएगा जैसे यह पर मैंने अलग-अलग से रखा है यह पाच्छे बक्री है यह पर में दूसरे जगा भी भी है तो हम यह का वीडियो अभी धला आता जैसे वीडियो में देख रहे हैं कैसे हम दूद्द पिले रहें यह फ्यक्टरी के लिए यह आज में हुआ है कि यहां पर कोई जैसे वीडियो में जोटा मोटा कुछ बता नहीं हुग है इस तरह से आपको मेमने को देख presumण लखेंगे कि मेमने कभी भी आपको अ सिंद्सक्राब कि कमझ्ण नहीं होगा इस तरह मेमने को सरक शकत रहक गये और बक्रिपालों करी आपको देखने में भी आइफी नहीं लगा बीकर जैसे लगा लेकिन बक्री पलोन बहुत मेहनत का काम है जिस तरह मैं करता हूँ वो सायद कोई भी हाँ अद्बी नहीं करें जो वो सरे फार्मार अरे मेरे उपर गंदा लग गया ये बाल लगया वो लग गया तो इसके लिए बक्री पलोन में मत इस तरह प्रेक्टि के लिए वीडियो देखने के लिए मेरे साथ बने रहे है चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें देने बात लिबर टोनिक टी होमियोपाति जो दवा है वो दूद में बिला देना चाहिए